नमस्कार किसान सात्यों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो जान लेते हैं सभी बड़ी मंडियों के आज आलू की फाइनल भाव के बारे में किसान भायों किस मंडी में कैसा महौल देखने को मिला है तो चलिए किसान सात्यों वीडियो को सुरू करत तो सबसे पहले अगर बात करें दिल्ली आजाद पुरमंडी के बारे में तो यहां पर जो चिफ्सोना आलू है 450 रुपए से लेकर 550 रुपए प्रतिक पैकेट के साफ से देखने को मिला हुआ है और जो समसाबाद का आलू है किसान सातियों वो 450 रुपए से लेकर 550 रुपए प्रतिक पैकेट के साफ से देखने को मिला हुआ है अगर बात करें गुजराद के एहमदाबाद मंडी के बारे में तो यहां पर जो पोखराज आलू है 100 रुपए से लेकर 160 रुपए प्रतिक पैक पैकेट के साफ से देखने को मिला हुआ है वहीं पर किसान सातियों अगर ओडिशा भवनेश्वर मंडी की बात करें तो 1000 रुपए से लेकर 12 रुपए प्रतिक कौंटल के साफ से पूने मंडी में 12 रुपए से लेकर 15 रुपए और बैंगलूरू मंडी में 7 रुपए से लेकर 800 रुपए पैकेट के साफ से नासिक मंडी की बात करें तो 800ुन एंडिगर रूम। और राजिस्तान के जोटपुर मंडी में 900 रुपैस लेकर 8050 रुपैस जो आलू है देखने को मिला हुआ है अगर चैंप एंडिया मंंडी की बात करें तो पांच रुपैस लेकर 650 रुपैस 14 किलो के मंद के साथ से आलू देखने को मिला हुआ है कानपुर मंडी की बात करें तो यहां पर जो आलू है वो खरीदारी सिंदूरी आलू 400 रुपए से लेकर 470 रुपए लोकर आलू 380 रुपए से लेकर 420 रुपए किसांस आती हो चालिश कुलो के मन के साथ से देखने को मिला हुआ है